वेलकम जी वेलकम आज का अजन्डा यह है कि मुझे काफी लोगों ने पूछा कि कंट्रोलर के पर बैट लगा के अलाइन्मेंट कैसे होती है लोग थोड़ा कंफ्यूज है कि कैसे अलाइन्मेंट करें यह दो मेरे बैट के पर मैं दिखा हूँ आपको जर्णा पास से अजिए अच्छा अव का में पास्रिफ्ट का मैंने कंट्रोलर अपने कस्टम वूडन बैट को बड़ा काट के फिट करने अब वर्ट्वल बैट से बैट गृट ग्रिफ सेटिंग्स में हम जाएंगें और मैं आपको दिखा दों कित्रा मेरा अलाइन्मेंट दो बिल्कूल सी अब देखो जो आपकी बैक लिफ टाएगी पीछे से एक शुडबी बेरी स्रेट ये अगर थोड़ा सा भी टेड़ा हुआ हैंडल वेंडल अलका सा भी लेफ राइट हुआ तो शौर्ट मिडल में लगेंगे कंट्रोल विजिलिटी ऑन बैट की ऑप्शन है हाइड कर सकते हैं अब चुप गया अब यह दुबारा आगया है यही कंट्रोलर आपके बैट पर कहां लगाया है अब देखो मेरा बिल्गु प्रॉपर तरी से सेट हो चुका है आप भी सेट रहो ऐसे कोई दिक्रत नहीं है अ पिछ नॉर्मल रखते हैं बैट शील्ड आफ फुल लंथ तरी परो में बॉल आए मेरा बिल्कुल यहां बॉल आएगी और यह मेरा बैकल बैट सीदा आना चाहिए यह तभी आएगा बैट सीदा आलाइमेंट जैसे मैंने दिखाई थी बैट ग्रिप सेटिंग के यहां आएसे बिल्कुल सीदा आना थी वडास अब ही लेट रख भागा तो मदा नियाएगा यह पाली बॉल इदो बड़ास बैट एंगल हो गया हाँ बैट लेकी मिडल भी लगी है यह तो बिल्कुल बैट इंद अचा टाइम हुआ यह तो बिल्कुल बैट इंद अट राइट अब इवार मेडल स्टम का गार्ड ले सकते बिल्कुल सीदा यास बैट सीदा को तो कवट रहे मारो आप रहे मारो जामर जी मारो फेकंड बॉल आ बाई प्रेश थी लो तो नीचे एज बाटम एज बॉल की पीछे चलेगी अब एक गवार आई बार यह तो यह हो कि ताच्छा मिडल हुआ है तक बिल्कुल स्पॉट जीसे कहते हैं जबरदस्त नेक्स बॉल बहुत बढ़ बढ़ यह शॉट और अंड्रेव होगी बॉल एंगल पे मेरे लेक्स्टम की तरफ आई मैना अंड्रेव मार गी मिडल हो य यह देखो देखो बहुत बढ़िया यार अलाइनमेंट आप सीधी करो सबसे पहले जाके तभी आपसे शॉट लगें कि सीधेशी बोटी बाद यह है पेट शॉट बैतरीन प्रचिन का श्रेट रहे गए प्रीपले देखो यह दो क्या लगा या रहे प्रीपले में दिखता है कि बैट नीचे सीधा आया है कि नहीं आया है इन बात अब लेफ्टा में तो इसका एंगल चेंज होगा हम लेक्स्टम के भाहर सबड़ा हड़े होंगे तो सीधा तो बैट रहें मेंट करके आप प्रैक्टिस बुड में जाओ और अपने शॉट्स रीपले में बार बार हर चीज के प्रैक्टिस कर सेक्ते हैं एंगे एंगए बहुआ है जाओ लेफ्ट्अपसर अरह है सेकंड बॉल कोडा सा इंगा बॉल को बॉल को अएग्यार के टाइब बॉल ती वहरा से लेफ्टम से दॉड्सर झाल आरह है उप्रसा पेसर अटाइस था पार शॉट्स ता बॉल एक्स्टाम के भार थी ती कहीं पर सही खेली है मैंने ओन रहे है रिप्ले बैट सी था एजी तो एजवेज का चक्कत नहीं हो तो मुझसे वह प्लेयर्स ये भी बूछ रहे हैं कि एज आते हैं हमारे बॉस्टार एज इसलिए आते हैं कि आपका बैट अलाइलमेंट आपधायन पे डिड़ा होगा अब हम करेंगे लागद सी लेक्षपिनर सिलेक लाइक सिर्दी बाल तो सिदी बाल्स ताइड बैट को सिदा खेलना है वद्ट को सिदा अना चीए बिलकु सिदा है वेरी गूड ना लगी बैट पे बॉटम पे वीडल में एक बार रिपले च सारा खेल है बैट अलाइनमेंट का भाई मेरे समझे लो मेरी बात कि आहा हा क्या स्पीन हुई है वाह देखा स्पीन हुई तो थोड़ा एज आया मुश्किल गेम है असान नहीं है प्रेक्टिस करनी पड़ती है एक और बॉल खिलते हैं बिल्कुल स्टेट मारने की योशिश करता हूं सैट स्कीन की तरफ हाहा लगी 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 भाई एल्बो स्ट्रेट बैट स्ट्रेट टॉक का स्ट्रीन का तो जी ऐसा है बैट अलाइनमेंट सीधी रखो बैट नीचे बिल्कुल सीधा आना चाहिए त कोई दिक्कत नहीं आएगी ठीक है जी कोई क्वेश्चन हो कोई आंसर हो कुछ भी पूछ ना हो कमेंट से पूछो अभी हम वीडियो करते हैं लाइक सब्सक्राइब कर लो कहानी तभी मनती है भाई बाई बाई